अभी हूँ मैं मेरे सबसे फेवरेट एयरपोर्ट पे, जो है छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, AKA Mumbai airport. और आज मैं जा रहा हूँ london वाया British Airways. लगभग 4 साल पहले मैं सेम flight से गया था, लेकिन पता नहीं तब वीडियो क्यों नहीं बनाया, लेकिन ये गलती अब फिर नहीं करेंगे। तो welcome to new airline review video, और इसमें हम बात करेंगे British airline flight BA 138 from Mumbai to London.
London, baby!
अभी मैं सिक्योरिटी, इमिग्रेशन वगैरह सब करके अंदर आ गया हूँ और बज रहे अभी लगभग 1 और flight है 2 बजे की। ये सब बाहर की फ़्लाइट्स इतनी रात को क्यों होती है पता नहीं, अगर आपको पता हो तो बताना कमेंट सेक्शन में। एक्चुअली मैं बहुत पहले आया था, लेकिन ड्रोन का कुछ लफड़ा हो गया। मैं ड्रोन कैरी ऑन बैग में लेके जाने वाला था, लेकिन India में ड्रोन कैरी ऑन बैग में अलाउड नहीं है, तो मुझे फिर से बाहर जाके और एक बैग चेक इन करनी पड़ी। तो एयरपोर्ट एक्सप्लोर करने के लिए अभी कुछ भी टाइम नहीं है, 5-10 मिनट में बोर्डिंग चालू हो जाएगा। ये जो प्लेन है ये है Boeing 777, जो दुनिया का सबसे बड़ा ट्विन जेट इंजन प्लेन है। बाकी इस साइज़ की प्लेन्स देखोगे जैसे कि एयरबस A380 या फिर Boeing 747, तो उसे 4 इंजन रहती है, लेकिन इसको सिर्फ 2 इंजन है। इसके लिए इंजन भी बहुत बड़ी है। एज अ पैसेंजर कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ऐसे ही बता दिया।
Okay.
बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है आज यहाँ पे, सुबह से बारिश हो रही है मुंबई में। ये देखिए बाहर कुछ दिखेगा नहीं आएगा आपको अभी, लेकिन बहुत बारिश हो रही है। और इतने बारिश के बावजूद अभी भी flight ऑन टाइम है, तो that's a very good sign. ये वीडियो मेरा इस पे शूट हुआ है, हमेशा लेके जाता हूँ मैं इसे। So good, look who has changed for flight.
Me.
It's very good dress.
Thank you.
Boarding का टाइम हो गया है, अभी तक तो flight ऑन टाइम है, तो that's a good sign. Boarding time क्या to? Finally we are boarding.
We are boarding Boeing 777.
See the plane. तो मैंने ये review कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया है, जो कि है seats, amenities, entertainment, staff, food, on time performance and finally price. तो review स्टार्ट करते हैं सीट्स से। एज यूजुअल ये प्लेन में भी था 3 क्लास लेआउट, मतलब पहले फर्स्ट क्लास जहाँ पे जाने भी नहीं देते, फिर ये बिजनेस क्लास और लास्ट में हमारा प्यारा इकोनॉमी क्लास। सीट्स थी कंफर्टेबल पर बहुत पुरानी लग रही थी। आजकल नई जो लेदर सीट्स आती है वो इससे बहुत अच्छी होती है। लेग स्पेस भी कुछ खास नहीं था, जो स्टैंडर्ड एवरेज रहता है उतना ही था। तो टू बी ऑनेस्ट सीट्स कुछ खास नहीं थी, मे बी 2 out of 5। इतनी बारिश में टेक ऑफ मैंने कभी नहीं किया आज तक। ऐसा लग रहा है कि कोई पानी डाल रहा है प्लेन पे ऊपर से। मुझे लग रहा था कि रुकेंगे बारिश कम होने तक, लेकिन लग रहा है कि टेक ऑफ करने वाले अभी।
Next category amenities. कुछ airlines इकोनॉमी क्लास के लिए भी बहुत सारी एमिनिटीज़ प्रोवाइड करती है, पर British Airways ना। British Airways पैसेंजर को देती है कोई एमिनिटीज़ का किट नहीं था, सिर्फ ये एक ब्लैंकेट दिया और एक पिलो। और वर्स्ट पार्ट ये था कि दोनों बिल्कुल क्लीन नहीं थे।
तो नज़दीकी विमान सेवकों से संपर्क करें। धन्यवाद।
Found here so dirty.
They don't wash it also maybe.
ये देखो कितने बाल मिले पिलो पे और ब्लैंकेट पे भी, मतलब हद होती है। इतनी बड़ी airline और ये लेवल का क्लीनलीनेस बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था ये मैंने। और हाँ, एक ये ईयरफोन दिए जिससे कि मूवी देख सके। वेल, इन flight एंटरटेनमेंट के बारे में अगले सेक्शन में बात करेंगे, लेकिन एक बहुत बुरी चीज़ ये भी थी कि कोई चार्जिंग पोर्ट नहीं था, ना रेगुलर पावर सॉकेट ना यूएसबी, कुछ नहीं। कौन से ज़माने का प्लेन अभी तक फ्लाई कर रहे सोच लो मतलब आप। एमिनिटीज़ के लिए 0 आउट ऑफ 5, स्पेशली ये बालों की वजह से। अब आते हैं एंटरटेनमेंट पे। ये इतनी सी छोटी सी स्क्रीन थी, वो भी ऐसे दाग धब्बों वाली। मूवीज़ और सीरीज़ का अच्छा कलेक्शन था, पर कौन देखेगा ऐसे स्क्रीन पे। मैंने बेवॉच देखने का ट्राई किया लेकिन नहीं हो सका मुझसे। 1990s का प्लेन ये अभी तक वैसे ही उड़ा रहे हैं। इंटीरियर्स अपडेट कौन करेगा? flight इंफॉर्मेशन पैनल भी था लेकिन बहुत घटिया एनिमेशन के साथ। मैंने British Airways के साथ london टू शिकागो और london टू शार्लेट भी फ्लाई किया हुआ है, वहाँ पे हमेशा नया प्लेन रहता है। ये India के लिए, लेकिन ऐसा 1990s का प्लेन मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ British Airways वाले ये UK से यूएसए के लिए कभी भी इतना पुराना और डर्टी प्लेन नहीं लगाएंगे। प्लेन में वाईफाई था पर वो फ्री नहीं था। मैसेजिंग के लिए 3 यूरो और ब्राउजिंग के लिए 5 यूरो, ऐसे दो प्लान्स थे। मैंने कुछ नहीं लिया, सोचा कि सो ही जाता हूँ। तो एंटरटेनमेंट के लिए 1 out of 5। By the way, आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट, ये वीडियो को यूट्यूब पे लाइक कर देना और मेरे ये चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। बेल आइकॉन नहीं दबाए तो चलेगा, पर वो लाल वाला बटन तो एटलीस्ट दबा दो। और अब back to review. Next category staff. ये पहली कैटेगरी है जिसमें British एयरलाइंस के बारे में मैं अच्छा बोलने वाला हूँ, क्योंकि सच में स्टाफ बहुत फ्रेंडली था, सबने अच्छे से बात की, स्पेशली ग्राउंड स्टाफ जो लगेज लेते हैं और बोर्डिंग पास देते हैं। मेरे कैरी ऑन बैग में मैंने एक्चुअली ड्रोन लिया था और मुझे पता नहीं था कि India में चलता नहीं है, तो मुझे सिक्योरिटी से वापस भेज दिया। तो मैंने एक मेरी कैरी ऑन बैग भी चेक इन करवा दी। वो एक्स्ट्रा बैग थी, फिर भी British Airways ने कुछ पैसे नहीं लिए और फ्री में ही वो बैग चेक इन करवा दी। Thank you for that. In plane staff भी बहुत फ्रेंडली था, तो स्टाफ के लिए 5 आउट ऑफ 5। जो अच्छा था उसे अप्रिशिएट करना तो बनता है। फिर आती है वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी फूड की।
टेक ऑफ के बाद अराउंड 1 घंटे में उन्होंने दिया एक ड्रिंक और ये स्नैक बैग। इसमें था एक सैंडविच ऐसा वाला, एक वाटर बॉटल और एक कैडबरी, और सैंडविच कुछ खास नहीं था। फिर ऑलमोस्ट 6-7 घंटे बाद मिला ये फुल मील। इसमें था एक छोटा केक, कुछ कटे हुए फ्रूट्स, एक क्रोजाउंट, ये डेजर्ट जो मेरे ख्याल से था मैंगो फ्लेवर्ड श्रीखंड, एक वाटर बॉटल, बटर, जैम और मेन कोर्स में वेज ऑप्शन में था पराठा और आलू की सब्जी और नॉन वेज ऑप्शन में था ऑमलेट विथ सॉसेज। खाना बुरा नहीं था पर कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी भी नहीं था। खाने के बाद मिली कॉफ़ी जो कि अच्छी थी। तो खाने में BA को 3 out of 5। Next, on time performance. जैसे कि मैंने कहा, बहुत बारिश के बाद भी flight ऑन टाइम निकली मुंबई से, और यूजुअली फ़्लाइट्स टाइम पे रहती है इनकी मेरे एक्सपीरियंस में तो ऑन टाइम परफॉर्मेंस के लिए 5 out of 5, because अभी तक तो मुझे लेट एक्सपीरियंस नहीं हुआ है कभी भी BA का। और लास्टली प्राइस की बात करें तो कॉम्पिटिटिव प्राइजेस थी। इकोनॉमी का मुंबई से London रिटर्न टिकट अराउंड 1 लाख का था अगर थोड़ा जल्दी बुक करें तो, लेकिन वन वे टिकट के लिए British Airways is worst, बहुत महंगा था। ऑलमोस्ट सेम प्राइस ही पकड़ लो रिटर्न वाले के साथ।
नमस्कार। कप्तान और हम सभी साथियों की तरफ से आप सभी का london के हीथ्रो टर्मिनल 5 अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर स्वागत है। यहाँ का स्थानीय समय सुबह के 7 बजे हैं।
तो ओवरऑल बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस था ये। मैं दूंगा मे बी 1.5 आउट ऑफ 5। लेकिन ऐसा नहीं है कि सब British Airways की flight ऐसी है। मैंने एक्चुअली London टू शिकागो भी फ्लाई किया British Airways के साथ और एक्सपीरियंस इससे बहुत अच्छा था। वो प्लेन एयरबस A380 था, दुनिया का सबसे बड़ा जहाज, और नया प्लेन था। अगर वो review वीडियो भी आपको देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आ ही रहा है, मे बी आ भी गया होगा, चेक कर लो, मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगा तो इसे यूट्यूब पे थम्स अप दे देना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, and I will see you in the next one. और अभी इतने दूर आए हैं तो क्वीन से मिल के आते हैं।
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine.